Once a cry baby always a cry baby. Cry baby को तो आप सभी जानते हैं ना, वो अपनी हरकतों से कैसे बाज आ सकते हैं। जो हरकतें वो biggboss 13 में किया करते थे, आज भी तीन साल बाद भी वही हरकतें स्टार्ट है उनकी। और इस बार क्या कुछ हुआ है बताएंगे हम आपको अपनी इस वीडियो में, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। क्राई बेबी Asim Riaz, क्या सही नाम रखा है ना इनका, क्योंकि biggboss 13 पूरा सीज़न ये रोते ही रहे, चाहे कैमरास के आगे हों, पहले कैमरास पे ब्लेम करते थे, फिर मेकर्स पे, चैनल्स को कितना ब्लेम किया है। हर वक्त अपनी जर्नी पे ध्यान न देते हुए दूसरों की जर्नी को देखा उन्होंने और उसको देख देख के बस रोते ही रहे और हमेशा कैमरा के आगे रोते रहे, इसलिए इनका नाम बिल्कुल सही पड़ा है क्राई बेबी। क्राई बेबी ये क्यों भूल जाते हैं कि उन्हें जो भी मिला है biggboss 13 के बदौलत ही मिला है। उन्हें कौन जानता था पहले, biggboss 13 में आए और उनकी दोस्ती सिद्धार्थ के साथ इतनी अच्छी लगी, फिर उनकी जो दुश्मनी हुई उसे भी लोगों ने सराहा, जो भी चीज़ें हुई उसकी बदौलत ही Asim Riaz को इतना फेम मिला है, लोग उनके भी फैंस बने हैं और उनके लिए बहुत पॉजिटिव भी रहा ये शो। उसके बावजूद उन्होंने इस चीज़ को नेगेटिव ही लिया। वही कहते हैं ना कि सक्सेस आपको मिलती है, लेकिन आप उसे किस तरह से लेते हो वो चीज़ें आप पर डिपेंड करती है। और यहाँ पर उन्होंने हर चीज़ को नेगेटिव लिया तो आगे आपके साथ पॉजिटिव होगा कैसे? अगर इंटरव्यू भी अभी-अभी Asim Riaz का सामने आया है और जब भी उनका इंटरव्यू सामने आया उन्होंने हमेशा मेकर्स को दोष दिया है। कई बार हमने देखा Shehnaaz के लिए गलत ट्वीट्स किए, वो मुद्दा भी कितना ज़्यादा हो गया था, सबने मिलकर Shehnaaz को सपोर्ट किया था। और Asim Riaz का अभी-अभी एक न्यू इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने biggboss 13 की जर्नी पर ही बात की है और ख़ुद को इतना ज़्यादा हर चीज़ को नेगेटिव दिखाने की कोशिश की है। उन्होंने तो सिद्धार्थ की जीत पर भी सवाल उठा दिया, भाई ये जर्नी आपकी थी तो आपको इतना मौका मिल रहा था, आप खुद पर बात करते, लेकिन वही है ना, क्राई बेबी क्या कर सकते हैं, सिर्फ रो सकते हैं। और यहाँ पर उनका वही रोंदड़पना ही दिखा पूरे के पूरे इंटरव्यू में। और जिस तरह से वो biggboss 13 की बातें कर रहे थे, अलग ही पता चल रहा था वो सीधे-सीधे टारगेट कर रहे हैं मेकर्स को और यहाँ पर फिक्स विनर तक कह दिया सिद्धार्थ को। तो Sidharth fix winner biggboss जब से स्टार्ट हुआ था 13 तब से ही सबको लगने लगा था, क्योंकि टीआरपी सिद्धार्थ और Shehnaaz से ही वहाँ पर आ रही थी। तो ये वहाँ पर कर क्या रहे थे, उनका किरदार भी अगर उभर के सामने आ रहा था तो सिद्धार्थ की वजह से ही आया था। तो चीज़ों को पॉजिटिव लेना सीखो Asim Riaz, उसे भी आप नेगेटिव ही दिखा रहे हो। और यहाँ पर Asim Riaz ने ये तक कह दिया कि मेकर्स ने फिक्स विनर कर दिया था सिद्धार्थ को, नहीं तो विनर तो मैं ही होता। आखिरी में 15 मिनट की जो उन्होंने वोटिंग लाइन स्टार्ट की उसमें मेरे वोटिंग कम हो गई और मैं विनर नहीं हुआ, नहीं तो मैं ही विनर होता। भाई साहब कोई ऐसा कैसे बातें कर सकता है, इनको कोई हकीकत का आईना दिखाओ कि ये तो टॉप 2 में भी इस वजह से आ गए क्योंकि Shehnaaz को एमएसके करना था।
इसलिए ये टॉप टू में आ गए, नहीं तो टॉप टू में हमारे सिडनाज ही होने वाले थे। और हालत तो ये थी कि हमें लग रहा था कि सिद्धार्थ जीते या Shehnaaz जीते, हमारे लिए तो सिडनाज ही जीतने वाले थे, लेकिन एमएस के शो की वजह से Shehnaaz टॉप में आई और टॉप टू की पोजीशन मिल गई Asim Riaz को। यहाँ पर Asim Riaz को आईना दिखाने की भी ज़रूरत है। जब सिद्धार्थ घर के बाहर गए थे, उन्हें टाइफाइड हुआ था, वो हॉस्पिटल गए थे, तब टीआरपी शो की कितनी ज़्यादा डाउन चली गई थी। हालांकि सभी लोग घर में मौजूद थे, लेकिन Shehnaaz भी नहीं कर पा रही थी इंटरटेन, क्योंकि वो भी बीमार हो चुकी थी सिद्धार्थ की दूरी की वजह से, और सिद्धार्थ तो घर में थे ही नहीं। टीआरपी बिल्कुल डाउन थी, इतने लोग थे घर में लेकिन टीआरपी को अप नहीं कर पा रहे थे। तब क्या कर लिया Asim Riaz ने? अगर उनमें था दम तो टीआरपी लाकर दिखा देते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रियलिटी चेक वहीं पर मिल गया था कि इस घर को, पूरे के पूरे घर में सिर्फ दो लोग हैं जो टीआरपी ला रहे हैं, वो है सिद्धार्थ और Shehnaaz. लेकिन आज भी आज भी Asim Riaz हकीकत को अपनाना ही नहीं चाहते, आसिम हकीकत देखना ही नहीं चाहते कि सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ की वजह से और Shehnaaz की वजह से वो शो इतना ज़्यादा हिट रहा। biggboss 13 जैसा ना ही कभी हुआ है और ना ही हो सकता है, और सिद्धार्थ और Shehnaaz जैसा भी कभी कोई नहीं हो सकता। Asim Riaz, आपको हकीकत का सामना करना ही होगा, वो हकीकत झेल ही नहीं पा रहे हैं। भाई वही है ना कि सिर्फ ब्लेम करना उन्हें आता है, रोना आता है, उन्हें पॉजिटिव चीज़ें देखना आता ही नहीं है, तो ऐसे लोगों का क्या किया जा सकता है। और आज भी biggboss 13 के बाद जितने भी सीजन आते हैं, लोग सिद्धार्थ और Shehnaaz के नाम से ही फुटेज लेते हैं। भाई आज भी वही आलम है, और आज भी शो को जब हिट करार दिया जाता है तो कहीं ना कहीं 13 से कंपेयर किया जाता है, वो कभी हो नहीं सकता और ऐसा विनर भी कभी कोई हो नहीं सकता जैसे सिद्धार्थ रहे, और वो ही असली विनर थे। कोई पंद्रह मिनट की वोटिंग का यहाँ पे चक्कर नहीं था जैसा कि Asim Riaz को लगता है और वो दिखाना चाहते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। स्टार्टिंग से ही sidharth shukla विनर माने जा रहे थे और वोटिंग का गैप तो इतना ज़्यादा था कि वो भरना नामुमकिन है। वेल गाइस, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में comment में आकर हमें ज़रूर बताइए। हमारी video अगर आपको psnd आई हो तो प्लीज़ video को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you guys.